सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। जैसा कि मैंने आपको दो दिनों की पूजा विधि बता दी है, धनतेरस और रूप चौदस नरक चतुर्दशी की। आज हम आपको दीपावली के दिन की पूजा विधि बता रहे हैं कि दीपावली के दिन आपको ये पूजा किस प्रकार से करनी है। जो आप दीपावली पे हर साल पूजा करते हैं, क्या वो करें या ना करें, ये जो पूजा कर रहे हैं ये कहाँ पे करें, कैसे करें, किस प्रकार से तृतीय दिवस यानी कि दीपावली के दिन की आपको पूजा करनी है। तो चलिए पूजा शुरू करते हैं। तो जैसे आपने दो दिन की पूजा विधि करी, अब ये पूजा करने के बाद में ये थाली को आपने वहीं पर रख रखा होगा। यदि उठाकर रख दिया है तो फिर से आपको पाटा लगाना पड़ेगा, लाल वस्त्र बिछाना पड़ेगा और इस थाली को रखना पड़ेगा। यदि आपने ये थाली नहीं उठाई है तो जिस थैली में या जिस जगह पर आपने जो पहले दिन पूजा करने के बाद सामग्री को रखा था, उसी में ये दूसरे दिन की सामग्री को आप रख दीजिए। जो आपने कमल गट्टे चढ़ाए होंगे, जो हल्दी की गांठ चढ़ाई होगी, जो अमरबेल के टुकड़े चढ़ाए होंगे, उन सभी को आपको रख देना है उसी थैली में। और उसके बाद में ये दोनों सिक्कों को उठा के अलग रख लेना है। फिर से आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर एक कपड़े से साफ़ कर देना है थाली को, या फिर अपने हाथ से इस पूरी थाली को साफ़ कर दीजिए। अच्छे से जब ये थाली साफ़ हो जाए, उसके बाद में आपको फिर से वही दोनों सिक्के रखने हैं जिनकी हम पूजा करते हुए आ रहे हैं दीपावली के दिन। ये जो पूजा आप करेंगे, जो आप दीपावली की पूजा प्रतिदिन करते, मतलब हर साल करते हुए आ रहे हैं दीपावली की पूजा, उसके जस्ट पास में भी कर सकते हैं, किसी घर में किसी और स्थान पर भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये पूजा कर रहे हैं तो हम दिवाली की पूजा करें ना करें, वो पूजा आप करें जो आप हर साल दिवाली के दिन करते आ रहे हैं, ये पूजा भी आप ज़रूर करें। अब इस पूजा में आपको सबसे पहले दो दीपकों का निर्माण करना है। दो दीपक जो बनेंगे वो जो दीपक आटे के बनाए जाएंगे, और वो आटे के दीपक आपको बनाने इस बार बड़े दीपक। बड़े दीपक यानी कि कितने बड़े दीपक, जितना बड़ा हम लक्ष्मी जी के दीपावली में पूजन में रखते हैं, थोड़ा बड़ा दीपक बनाए वो इसलिए क्योंकि आज जो दीपक बनेंगे वो बड़े बनेंगे। एक दीपक में रहेगा तेल और एक दीपक में रहेगा घी। तो जो घी वाला दीपक है वो उसी प्रकार आपके उल्टे हाथ पर रखा आएगा और तेल वाला दीप आपके सीधे हाथ पर। बैठना आपको इसी स्थान पर है, मुख आपका सामने की तरफ रहेगा, ये आपका सीधा हाथ और ये आपका उल्टा हाथ। तो इसी हाथ पर आपको रखना है। दो दीप बनाने हैं, बड़े क्यों बनाने हैं? क्योंकि जब आप पूजा करेंगे तो ये जो दीप है दोनों, एक घी का दीप और एक तेल का दीप, ये दोनों दीप पूरी रात्रि आपके घर में प्रज्वलित रहने चाहिए, यानी जलते रहने चाहिए। यदि आप छोटा सा दीप बना देंगे तो सुबह तक वो दीप बुझ जाएगा और इस दीप के बुझने की वजह से वो दीप रात्रि भर नहीं जल पाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखें कि आपको दो बड़े दीपक बनाने हैं। बड़े दीप आप जब बना देंगे तो जब घी का दीप है वो वाला दीप भी और तेल का दीप है वो वाला दीप भी, वो दोनों दीप पूरी रात्रि भर प्रज्वलित रहेंगे, पूरी रात्रि जलते रहेंगे। तो इससे आपके घर में धन की प्राप्ति होगी, धन की माता लक्ष्मी की कृपा होगी, माता लक्ष्मी विराजमान होगी। तो दो दीपक बना लीजिए बड़े। तेल आप तिल्ली का डाल सकते हैं, मीठा डाल सकते हैं या सरसों का डाल सकते हैं, कोई सा भी तेल आप इस्तेमाल करें जो भी आप डालना चाहते हैं। घी डाल लीजिए और ये दोनों दीपों को आपको प्रज्वलित करना है। दोनों दीपों को प्रज्वलित कर दीजिए पूजा शुरू करने से पहले। आपने प्रज्वलित कर दिया दीपों को। उसके बाद में अब आपको जो सामग्री आपने हटा दी थी थाली में से, फिर थाली को पोंछ कर अच्छे से फिर से आपने स्वस्तिक का निर्माण करना है। स्वस्तिक का निर्माण करने के बाद में ये दोनों दीप आपको, ये दोनों सिक्के रखने हैं आपको, दीप नहीं क्षमा करें, ये दोनों सिक्के, जिन दो सिक्कों की आपने दो दिन पूजा की थी, इन्हीं दोनों सिक्कों को फिर से रख देना है। मूली का धागा इनके ऊपर लपेटा हुआ रहेगा, खोलना नहीं है उसको। उसके बाद में आपको सिक्के रख दिए, थोड़ा जल का छींटा मारे। जल का छींटा मारने के बाद में फिर रोली, अबीर, गुलाल, मोली, चंदन समर्पित करें इन सिक्कों के ऊपर। सिक्कों पे रोली, अबीर, चंदन लगाए, साथ में मेहंदी भी लगाए। जो मैं, जो पीले चावल आपने पहले दिन चढ़ाए थे वो पीले चावल भी आज आपको आज की पूजा में चढ़ाने हैं। आज की पूजा में उल्टे हाथ में पीले चावल लेकर धीरे धीरे गणेश, दोनों सिक्कों के ऊपर गणेश जी का स्मरण करते हुए, माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए, भगवान विष्णु का स्मरण करते हुए, भगवान शिव का स्मरण करते हुए उन दोनों सिक्कों के ऊपर आपको पीले अक्षत, पीले चावल डालने हैं। जब पीले अक्षत और पीले चावल आप दोनों सिक्कों के ऊपर डाल दें तो थोड़ी सी मूंग, जो हरी मूंग आती है, उस मूंग को भी आपको डालना है। साथ में एक कटोरी में आपको गुड़ और धनिया, ये दोनों वस्तुओं को इस पूजन वाले स्थान पर जहाँ पूजा कर रहे हैं वहाँ पर रखना है। एक कटोरी में गुड़ और धनिया जरूर रखें पूजन वाले स्थान पर। गुड़ और धनिया जो होना चाहिए वो साबुत धनिया होना चाहिए, पिसा हुआ धनिया ना हो, इस बात का ध्यान रखें। साबुत धनिया गुड़ और कटोरी में एक स्थान पर जहाँ पूजा कर रहे हैं उसी पाटे के पास में रखें। जब आप ये सारी वस्तुएं समर्पित कर दें, रोली, चंदन, अबीर, गुलाल, ये सारी वस्तुएं समर्पित कर दे, मेहंदी समर्पित कर दे, मूंग समर्पित कर दे, उसके बाद में आपको लेने हैं पाँच या सात। वैसे पाँच या सात की जगह आप सात ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सात कमलगट्टे ले लीजिए, ये सात कमलगट्टे आपको समर्पित करने हैं। सात हल्दी की गांठ लेनी है, ये सात हल्दी की गांठ ले लीजिए। और उसके बाद में आपको लेना है सात अमर बेल के टुकड़े। ये जो अमर बेल आपको दिख रही है, इसी अमर बेल के आपको सात टुकड़े ले लेने हैं। ये सात टुकड़े इन सिक्कों के ऊपर समर्पित कीजिए। फिर जिस प्रकार से आपने दो दिन सात बार हल्दी समर्पित की है इन सिक्कों के ऊपर, हल्दी कुमकुम सात सात बार, उसी प्रकार हल्दी कुमकुम समर्पित करें। जब ये हल्दी और कुमकुम आप समर्पित कर देंगे सात सात बार। दोनों हाथों से समर्पित करनी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था किस प्रकार से आपको आपके हाथ रखने हैं और इस प्रकार से आपको दोनों हाथ रखने हैं, एक हाथ नहीं, उल्टा और सीधा, यानी कि सीधा उल्टा दोनों हाथों को इसी प्रकार से रखना है। पांचों उंगली और अंगूठे को एक साथ रख के धीरे धीरे, जैसे हम किसी वस्तु को छिड़कते हैं, बुरकते हैं किसी चीज़ पे, उसी प्रकार से आपको हल्दी को, पिसी हुई हल्दी को सात बार उन सिक्कों पे डालना है, कुमकुम को सात बार उन सिक्कों के ऊपर डालना है। सात बार डालने के बाद में जो मीठे का भोजन आपने बनाया होगा दीपावली वाले दिन माता लक्ष्मी के पूजन में, वही मीठे का भोजन या भोग इन सिक्कों पर लगा दीजिए। मीठे का भोग सिक्कों पर लगाने के बाद में माता लक्ष्मी को प्रणाम कीजिए, झोली पसार कर माता की आराधना कीजिए, माता लक्ष्मी से प्रार्थना कीजिए, हे माँ हमारे घर में सदा के लिए विराजमान हो जाइए। और इस प्रकार प्रार्थना करके आपकी पूजा पूर्ण कर लीजिए। इस प्रकार से आपको ये दीपावली वाले दिन पूजा करनी है। दोनों दीपक एक साथ जलते रहे, तेल का और घी का, इस बात का ध्यान रखें। तेल वाला दीप आपके सीधे हाथ पर रहेगा, घी वाला दीप आपके उल्टे हाथ पर रहेगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और इस प्रकार से दीपावली वाले दिन ये पूजा करें। पूजा आपको प्रदोष काल में ही करनी है। माता लक्ष्मी आपके घर में सदा के लिए विराज होगी, विराजमान होगी। ये तीसरे दिन की पूजा विधि थी जिसका वर्णन आज हमने आपको किया है। ये तीसरे दिन की पूजा करें और उसके बाद में हम आगे आपको चौथे दिन और अंतिम दिन इन सिक्कों का क्या करना है, किस प्रकार से आपको ये पूजा को समाप्त करना है, उसके बारे में जानकारी देंगे। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।